नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ मानसी जायसवाल। कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता जब से गई है तब से भारी बवाल देखने को मिल रहा है। कांग्रेस पार्टी के तमाम नेता सड़कों पर विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं और लगातार तमाम तरह की बयानबाजी बीजेपी की तरफ से भी की जा रही है। ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी जो है वो, जो है वो अपनी तरफ से जो टिप्पणी कर रही है वो कहीं ना कहीं लोकतंत्र को खतरे में डाल रहा है। लेकिन अब कांग्रेस के एक नेता ने ऐसी बयानबाजी कर दी है जिसको लेकर के बवाल देखने को मिल रहा है, जिन, जिसकी वजह से उनका जो बयान है वो चर्चा में आ गया है। दरअसल सूरत कोर्ट के जिस जज ने राहुल गांधी के खिलाफ फैसला सुनाया था, यानी कि उनको दो साल की जेल की सजा सुनाई थी, उस पर ही उन्होंने टिप्पणी की है और ये टिप्पणी करते हुए कहा है कि जिस अगर सत्ता में आए तो उस जज की जीभ काट देंगे। ये बात रा, राहुल गांधी के लिए कही गई है और कांग्रेस नेता ने कही है। किस नेता ने कही है और पूरा मामला क्या है वो आपको बता देते हैं। दरअसल तमिलनाडु में कांग्रेस के एक नेता ने पार्टी के सत्ता में आने पर राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाने वाले की जीभ काटने की धमकी दी है। कांग्रेस नेता ने बयान में कहा है कि दो हज़ार उन्नीस के आपराधिक मानहानि मामले में राहुल गांधी को जिस जज ने दो साल की जेल की सजा सुनाई, उनकी जीभ काट ली जाएगी। उनके खिलाफ उनकी टिप्पणी को लेकर मामला दर्ज किया गया है। तो मामला तो दर्ज हो गया है, लेकिन किस नेता ने यह बयान दिया है वो आपको बता रहे हैं। कांग्रेस की एससी एसटी विंग तमिलनाडु के डिंडू डिंडीगुल में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की अयोग्यता का विरोध कर रही थी। इस दौरान पार्टी के जिला प्रमुख मणिकंदन ने कहा कि 23 मार्च को सूरत अदालत के न्यायाधीश ने हमारे नेता राहुल गांधी को दो साल की जेल की सजा सुनाई। सुनिए जस्टिस एच वर्मा, जब कांग्रेस सत्ता में आएगी तो हम आपकी जीभ काट देंगे। ये सीधे तौर पर उन्होंने बयान दिया। तो मणिकंदन के खिलाफ तीन धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और डिंडीगुल पुलिस द्वारा जांच जो है वो शुरू कर दी गई है। आपको बता दें, पिछले महीने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को एक रैली में उनकी मोदी सरनेम टिप्पणी को लेकर के जो है वो आ, मामला दर्ज हुआ था, मानहानि का मामला दर्ज हुआ था और उन्हें दो साल की सजा सुनाई गई थी सूरत कोर्ट की तरफ से। उसके बाद अगले दिन जो है उनकी संसद सदस्यता रद्द कर दी गई और ये साफ हो गया कि अब वो आठ साल तक कोई भी लोकसभा चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। हालांकि जब अभी सूरत की सेशन कोर्ट से जब में सुनवाई हुई इस मामले की, ऊपरी अदालत में जब सुनवाई हुई तो राहुल गांधी को इस मामले में जमानत दे दी गई। अब अगली सुनवाई जो है वो तेरह मई को होगी। लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस नेताओं की तरफ से इस मामले पर जो तमाम बयान आ, सामने आ रहे हैं उससे कहीं ना कहीं बीजेपी कांग्रेस पार्टी को निशाने पर लेती हुई नजर आ रही है। अब कांग्रेस नेता पर जो टिप्पणी की, कांग्रेस नेता ने जो जज के ऊपर टिप्पणी की है उसको लेकर के अब कांग्रेस ये नेता जो है वो चर्चा में आ गए हैं।
बहरहाल कांग्रेस नेता की तरफ से ये जो टिप्पणी की गई है उस पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है ये आने वाले समय में देखना होगा। लेकिन राहुल गांधी के मानहानि मामले में अगली सुनवाई जो होनी है वो तेरह मई को होनी है और तेरह मई को साफ हो जाएगा कि क्या राहुल गांधी की संसद सदस्यता उनको वापस मिल जाती है और क्या वो आने वाला लोकसभा चुनाव लड़ पाएंगे और आने वाले आठ सालों में भी क्या वो चुनाव लड़ पाएंगे, ये आने वाले समय में देखना होगा। आपकी इस मामले पर क्या कुछ राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।